नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो है क्लास 12 का ज्योग्राफी यानी भूगोल विषय का वीकली टेस्ट एग्जाम हुआ है और दोस्तों आज से ही जो है आप सभी का पैटर्न भी चेंज होता हुआ देखा है। दोस्तों इसमें आप लोग का सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों दिया गया है। आशा करते हैं आप सभी ने बहुत ही अच्छे से एग्जाम को दिया होगा और एक एक क्वेश्चन को आप लोग आंसर्स को मिलाते चलिएगा और इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए एक एक क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों देख सकते हैं आप लोगों को 90 मिनट का ही समय मिला था और टोटल जो है 40 मार्क्स का एग्जाम हुआ है। क्वेश्चन का पैटर्न कैसा है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है 16 ही है, लेकिन इस बार थोड़ा बदलाव किया गया। जो ढाई अंक का प्रश्न रहता था वहां पे दो अंक के लिए किया गया है, ठीक है। और दो अंक के जो है अति लघु ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन है वस्तुनिष्ठ, वो दस क्वेश्चन किए गए। लघु उत्तरीय जो है दो अंक के लिए दिया गया है, अति लघु उत्तरीय के लिए तीन अंक और दीर्घ उत्तरीय के लिए जो है पांच अंक दिया गया है। तो इस टाइप का पैटर्न रहने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक से लेकर दस तक जो है चार विकल्प मिलेगा, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद ग्यारह बारह जो है आपका अति लघु उत्तरीय रहेगा और तेरह और चौदह जो है लघु उत्तरीय और पंद्रह और सोलह जो रहेगा आपका दीर्घ उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो चलिए एक एक क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग 10 क्वेश्चन का बात करेंगे जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस दिया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, विश्व में सड़क मार्गों में सबसे बड़ा नेटवर्क किस देश का है? तो किस देश का है दोस्तों? USA, United States of America. और दोस्तों हाल ही में आप लोगों ने न्यूज में सुना होगा कि भारत जो है दूसरा नंबर पे आ चुका है। इसमें भारत जो है दूसरे नंबर पर आ चुका है, यहाँ पे याद रखिएगा। विश्व के सड़क मार्ग में दूसरा सबसे बड़ा नेटवर्क अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो आप याद रखिएगा अपडेट करके कि इंडिया जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब जो हम लोग यूज कर रहे हैं इंडिया की जगह पे, यहाँ पे आपको ऑप्शन में भारत दिखाई अधिकतर मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन क्या दिया गया? क्वेश्चन नंबर टू, विश्व के रेल मार्गों की सर्वाधिक सघनता किस देश में पाई जाती है? यानी डेंसिटी में पूछा गया, highest density of railway found in the world, ठीक है। तो यहाँ पे हाईएस्ट डेंसिटी भी जो है आपको कहाँ देखने को मिलेगा? अमेरिका में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आगे क्या पूछा गया देख सकते हैं, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन किन दो शहरों को जोड़ती है? तो किन दो शहरों को जोड़ती है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा, व्लादिवोस्टोक सेंट पीटर्सबर्ग जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये और सेंट पीटर्सबर्ग दोनों जो है आपस में जोड़ती है। तो दोस्तों आप सभी बताइएगा भारत में पहली बार रेलगाड़ी कब चली थी और कहां से कहां तक चली थी, ये नीचे आप कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी रहेगा और आपके फाइनल एग्जाम में भी इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए आगे क्वेश्चंस को देखते हैं। और डरने की बिल्कुल बात नहीं है, एक एक चैप्टर वाइज जो है जियोग्राफी में आप लोग का जल्द क्लास स्टार्ट होने वाला है। पिछले साल भी जो इस चैनल के साथ जुड़ के जियोग्राफी में नाइन्टी प्लस इससे अधिक जो है स्टूडेंट स्कोर किए हुए थे। आप लोग मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे जाके विजिट करके देख सकते हैं, विद्यार्थियों का रिजल्ट काफ़ी शानदार रहा था, उन्होंने वहाँ पे कमेंट करके फीडबैक भी अपना दिया था। आप लोग भी अगर रिजल्ट अच्छा करना चाहते हैं इस चैनल के साथ जुड़ जाएं और बस आप लोग का अपना प्यार और सपोर्ट बना के रखिएगा और नीचे कमेंट कर दीजिएगा कि कितने बच्चे इस चैनल के साथ जुड़ के तैयारी करना चाहते हैं। मुझे ज़्यादा नहीं, बस सौ ऐसे बच्चे चाहिए जो ईमानदारी से तैयार करना चाहते हैं, ठीक है। तो ईमानदारी से अगर तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, अपने दोस्तों के साथ भेजिए इस चैनल को अगर लाइव क्लासेस के साथ जुड़ना वो चाहते हैं तो, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चंस को देखते हैं। विश्व का सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी मार्ग कौन सा है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राइन नदी मार्ग, ठीक है। राइन किस देश में है आप लोग नीचे जरूर बताइएगा। किन किन देशों से होकर राइन नदी बहती है आप ये नीचे कमेंट करके बताइएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया देखिए, ये क्वेश्चन हर साल सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों में डाला जाता है, पनामा और स्वेज नहर, ठीक है, कैनल के बारे में। तो ये दोनों याद करके जाइएगा, आपके इस बार के एग्जाम में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि बार बार प्रोजेक्ट रेल के तहत जो है इस तरह के क्वेश्चंस को आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया, पनामा नहर किन दो बंदरगाहों नगरों को जोड़ती है? तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर डी क्या है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी कोलोन और पनामा, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्या पूछा गया। भूस्थितिक उपग्रह पृथ्वी से कितनी ऊंचाई पर स्थापित किए जाते हैं? तो क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है दोस्तों, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारतीय अनु, अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अभी हम लोगों ने चंद्रयान के बारे में पढ़ा था और चंद्रयान के बारे में इंडिया ने जो है काफ़ी अच्छा सक्सेस किया और आगे भी जो है इस तरीके के इसरो के द्वारा कमाल करते हुए देखा जाएगा। तो ये फेमस इसरो का स्थापना कब हुआ था ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1969 जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसरो से संबंधित क्वेश्चंस जरूर करके जाइएगा, क्योंकि इस बार इतना ज़्यादा हमारे देश से जो है इसमें उपलब्धि हासिल हुआ है कि आपका इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो दोस्तों एक जो है शिव शक्ति पॉइंट करके नाम दिया गया है, वो किससे संबंधित है आप नीचे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चंद्रयान से रिलेटेड प्रश्न है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई, इसका मुख्यालय किस शहर में? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आप लोगों ने क्लास नाइन में भी पढ़ा हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जेनेवा जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए आप लोग बताइएगा कि वियना और न्यूयॉर्क किससे संबंधित है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन चलते हैं दोस्तों, देखते हैं क्या पूछा गया। निम्नलिखित में से कौन पोर्ट ऑफ कॉल पतन का उदाहरण है? तो पोर्ट ऑफ कॉल का उदाहरण पूछा है पतन का, तो यहाँ पे आपका होना चाहिए मुंबई जो होगा यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, भारत के आयात मूल्य में सर्वाधिक भागीदारी किस वस्तु की है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हम लोग को ज़्यादातर जो है किस लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहते हैं, हम लोग पेट्रोलियम के लिए सबसे ज़्यादा दूसरे देशों पर निर्भर रहते हैं, हमें उसका सबसे ज़्यादा आयात करना पड़ता है, ठीक है। जिस दिन हमारे देश में दोस्तों इलेक्ट्रिकल वाहन जो है पूरी तरह से लागू हो जाएगा, उस दिन हमें जो है पेट्रोलियम के लिए डिपेंड कम रहना पड़ेगा और इंडिया जो है अपना विचार खुले तौर पर व्यक्त कर सकता है, ठीक है। अभी हम लोग जो है ज़्यादातर पेट्रोलियम के चलते ही बहुत सारे वाद विवाद में अपना स्वतंत्र विचार अभिव्यक्ति नहीं रख पाते हैं, तो इसलिए जिस दिन हमारे देश में ये सब पेट्रोलियम पर जो है निर्भरता कम होगी, वो देश जो हमारा देश है वो आगे देखते हुए आपको नज़र आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार प्रयास किया जा रहा है हमारे जो नितिन गडकरी महोदय के द्वारा बहुत बढ़िया तरीके से प्रयास किया जा रहा है। आप लोग देख रहे होंगे कि झारखंड में कितने जोरदार तरीके से जो सड़क का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है, जिससे रूट कम हो सके, लोगों का जाने आने में डिस्टेंस कम हो सके और पैसा भी कम लगे और पेट्रोल का बचत भी कम हो, ठीक है। तो पेट्रोल का बचत भी हो सके और इस तरीके की सुविधाएं हो सके, तो इस पर ध्यान रखा जा रहा है। तो आगे चल के देखिएगा 2027 के बाद से इन्होंने टारगेट किया है कि 2027 के बाद से जो है पेट्रोलियम का जो है यूज़ बहुत ही कम किया जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकल वाहन उस समय के बाद से काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चंस क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे अब हम लोगों ने क्वेश्चन समाप्त किया, ऑब्जेक्टिव टाइप का टोटल 10 क्वेश्चन था, वो हमारा समाप्त हो चुका है। अब very short answer type questions है, तो इसको भी हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चंस क्या पूछे गए, पहला परिवहन किसे कहते हैं, दूसरा इंटरनेट क्या होता है इसे परिभाषित करें, तीसरा दोस्त दोस्तों देख सकते हैं सेक्शन सी में जो दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे शॉर्ट आंसर टाइप दिया गया और सेक्शन डी दिया गया लॉन्ग आंसर टाइप। तो दोस्तों ये जो है हम लोग सेक्शन जो देख रहे हैं इसको काफ़ी डिटेल से हम लोग अध्ययन करेंगे, क्योंकि ये सब जो है टॉपिक काफ़ी डिटेल से बताना और इसको बताने के लिए हमें एक जो है काफ़ी अच्छे समय की ज़रूरत होगी और ये वीडियो बनाने से आपका काफ़ी लंबा हो जाएगा। लेकिन इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो अभी इमीडिएटली आप लोग तुरंत उसको नोट करके याद कर लीजिए, तैयारी कर लीजिए, क्योंकि यही सब क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो वो सब क्वेश्चंस मैं आपको बता देता हूँ, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी का पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया, परिवहन किसे कहते हैं। तो क्या किसे कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लिखा क्या हुआ है, वस्तु तथा यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने की प्रक्रिया को परिवहन कहते हैं। ये अगर वेरी साइड शॉर्ट में पूछा जाए तो इतना ही लिखना है, लेकिन ये कभी-कभी शॉर्ट में पूछा जाता है तो आगे क्या लिखिएगा, कि परिवहन के लिए मनुष्य, पशुओं तथा विभिन्न प्रकार के वाहनों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आधुनिक युग में परिवहन तथा संचार आर्थिक विकास के विभिन्न अंग बन गए हैं, क्योंकि बिना परिवहन के हम कोई भी सामान बनाते हैं उसको एक जगह से दूसरे जगह ना तो ले जा सकते हैं ना तो ले आ सकते हैं। ठीक है, इसलिए हमारा जो है अभी परिवहन सबसे इंपॉर्टेंट एक पार्ट बन गया है, जो कि आर्थिक क्रिया में तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। चलिए आगे के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्या पूछा गया था, इंटरनेट क्या होता है, है ना। तो इंटरनेट क्या होता है दोस्तों, इसे परिभाषित कीजिए। तो इंटरनेट जिसे हम लोग डब्ल्यू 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 यानी के रूप में भी जानते हैं, इसे इंटरकनेक्टेड कंप्यूटर नेटवर्क की एक वैश्विक प्रणाली के रूप में देखा जाता है, जो दुनिया भर में अरबों उपकरणों को जोड़ने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल यानी टीसीपी और आईपी आईईपी नामक प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है, जिससे जो दुनिया भर के कोई भी चीज़ को हम आसानी से एक दूसरे से कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये था क्वेश्चन, और इसके बाद हम लोग देख लेते हैं आपका जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछा गया है वो भी देख लेते हैं। क्या पूछा गया था, दोनों एक दूसरे से रिलेट करता है। अंतर्राष्ट्रीय आधार में स्वेज नहर के महत्व पर प्रकाश डालिए पूछा गया है। ठीक है, ये स्वेज नहर से रिलेटेड यहाँ पे भी दे, दोस्तों देख सकते हैं क्वेश्चन पूछा गया था स्वेज नहर और पनामा नहर। मैंने ऑलरेडी कहा कि इससे सवाल पूछे जाते हैं और पूछे ही जाएंगे आपके एग्जाम में। तो दोस्तों कुछ नहीं, स्वेज नहर का जो महत्व है, जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ उसको पॉइंट पे लिख दीजिएगा, और पनामा के भी बारे में अगर पूछा जाए तो उसके बारे में लिख दीजिएगा, और दोनों में अंतर पूछा जाए तो दोनों के महत्व को लिख के दोनों में अंतर कर सकते हैं आप। ठीक है, कैसे कीजिएगा, देखिए यहाँ पे दिया है, एक तरफ लिखेंगे स्वेज, दूसरी तरफ पनामा। पहले क्या लिखा है, स्वेज नहर। स्वेज नहर मिस्र अफ्रीका में है और पनामा जो है मध्य अमेरिका में है। यह भूमध्य व लाल सागर को जोड़ती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, स्वेज नहर किस किस को जोड़ती है, भूमध्य और लाल सागर को जोड़ती है, जबकि पनामा जो है अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ती है। चलिए आगे देख लेते हैं। इसका निर्माण जो है कब पूरा हुआ था, इसका निर्माण सन 1869 में जो है पूर्ण हुआ। इसका निर्माण 1914 में पूर्ण हुआ। देखिए इसका नहर का अगर लंबाई का बात करें तो 160 किलोमीटर लंबा, 11 से 15 मीटर जो है गहरा है। और यह नहर जो है अगर पनामा का बात करें तो यह जो है आपका 72 किलोमीटर लंबा और 13 मीटर जो है गहरी है। चलिए आगे देख लेते हैं क्या लिखा गया पॉइंट्स पे। ये सभी पॉइंट्स आपको महत्व में लिख सकते हैं। ठीक है, इस नहर पर जो है मिस्र की सरकार का स्वामित्व है, इस नहर पर जो है पनामा देश की सरकार का स्वामित्व है। छठा नंबर पॉइंट देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा गया, इस नहर के छोर के नगर पोर्ट जो है सैयद भूमध्य व स्वेज बंदरगाह लाल सागर है। और इस नहर के मध्य जो है कोलोन, अभी मैंने बताया कोलोन अटलांटिक व पनामा सिटी प्रशांत महासागर है। आगे दोस्तों देख सकते हैं सात नंबर पॉइंट, आप जितना लिख सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ठीक है, तो इसमें से आप पांच पॉइंट भी उठा के लिख सकते हैं। इस नहर से यूरोपीय देशों व अफ्रीकी देशों के दक्षिण दक्षिण पूर्वी एशिया के जो है देशों को लाभ होता है। और इस नहर से उत्तर अमेरिका के पूर्वी और पश्चिमी तटीय अमेरिका के पूर्वी पश्चिमी देश, ठीक है, पश्चिम यूरोपीय देश, एशिया के पूर्वी देशों को लाभ प्राप्त होता है। तो ये था आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
तो दोस्तों इस तरह से जितना सब्जेक्टिव क्वेश्चंस था हमने देखा अभी तक यहाँ तक में, ठीक है। आप दोस्तों ये जो लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये जो लॉन्ग क्वेश्चन है दोस्तों कि रूस की अर्थव्यवस्था में ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग की महत्व को स्पष्ट कीजिए या सड़क परिवहन के महत्व को स्पष्ट कीजिए तथा सड़क परिवहन को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या करें। तो ये काफ़ी अच्छे से मैं समझाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, क्योंकि ये जो है काफ़ी लंबा वीडियो बनेगा, लगभग एक एक टॉपिक पे ही जो है 10 से 15 मिनट का वीडियो बनेगा और एक बार अगर आप इसको समझ लेते हैं तो रटने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो मैं नहीं चाहता हूं कि आप जो है रट कर याद करें किसी चीज़ को, समझ के कीजिए। जैसे पिछले साल के स्टूडेंट ने एक एक चीज़ को, वीडियो को अगर लास्ट तक देखते थे तो उनको कॉन्सेप्ट क्लियर होता था और वो अपने शब्दों में एग्जाम में लिख कर आते थे। तो मैं इसीलिए जो है आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको चाहिए होगा वीडियो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं जल्द जो है आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा और इस तरह से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा जिससे आपको रटना ना पड़े और एग्जाम में आप अच्छा स्कोर कर सकें। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।